तो हम एक बार फिर आ गए हैं Cryptocurrency Market के ऊपर और कॉइन मार्केट को कैप के ऊपर अभी हम डेटा देखें पिछले 24 घंटे का मार्केट का और पिछले सात दिन का, तो बिटकॉइन यहाँ पे 0.60% तक पिछले 24 घंटे में ऊपर जाता दिख रहा है, लेकिन 5% की गिरावट डाउनफॉल देखा गया पिछले सात दिनों में। और अभी जो बिटकॉइन का प्राइस है वो बत्तीस हज़ार डॉलर है, यानी तकरीबन तकरीबन 25 लाख पे ट्रेड कर रहा है बिटकॉइन। और यहाँ बिटकॉइन की परफॉर्मेंस अभी कुछ टाइम लगेगा सुधरने में। साथ के साथ इथीरियम में सबसे बड़ी डाउनफॉल देखी गई है, पिछले सात दिन में 16% तक डाउनफॉल हुआ है इथीरियम में। जो कॉइन आज से कुछ टाइम पहले तीन लाख से ऊपर में ट्रेड करता था, आज वो कॉइन एक दो लाख से भी नीचे आ गया, ठीक है। तो और यहाँ पे आप देख सकते हो बाइनेंस कॉइन को भी गिरावट देखने को मिली है, पिछले सात दिन में आठ परसेंट की डाउनफॉल आई है। कार्डानो में भी ग्यारह परसेंट की आई है। डोज कॉइन में सबसे बड़ी आई है फिफ्टीन परसेंट की, जो डोज कॉइन आज से चार पाँच महीने पहले कितना। तो ये मार्केट का ऐसा हाल क्यों हो रहा है, Marketcrash होता दिख रहा है आज भी, और ऐसा क्यों हो रहा है बार बार? आज इसी टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं कि मार्केट का ऐसा हाल हो क्यों रहा है और ये कब तक जो सिचुएशन है वो सुधरेगी। तो देखो, कुछ चीज़ें, कुछ फैक्टर्स हैं यहाँ पे जो इफ़ेक्ट डाल रहे हैं Cryptocurrency Market पे। तो एक फैक्टर तो आपको पता है कि कोरोना का क्राइसिस चल रहा है, और इस क्राइसिस में ठीक है, कोरोना क्राइसिस में भी Cryptocurrency Market पे इफ़ेक्ट डल रहा है, ठीक है। और एक जो बड़ा इफेक्ट डल रहा है, बड़ा फैक्टर है, वो है चाइना। चाइना यहाँ पे बिटकॉइन की माइनिंग को लेके बैन लगा रहा है, हर रोज़ कोई ना कोई न्यूज़ आ रही है। और ये जो चीज़ कर रहा है ना चाइना बिटकॉइन की माइनिंग को लेके, तो ये एक नेगेटिव इम्पैक्ट डाल रही है Cryptocurrency Market पे। अभी मैं आपको एक बार डेविड गोक्स्टीन की प्रोफाइल पे लेके चलूँगा, Twitter पे चलेंगे। उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने ये कहा है कि बिटकॉइन का प्राइस अब अगले कुछ टाइम में एटी थाउजेंड डॉलर तक पहुंच सकता है, ठीक है, अस्सी हज़ार डॉलर को टच कर सकता है बिटकॉइन। और उन्होंने ये बात कही है, और वो कौन है वो भी बताऊंगा। और ये जो चाइना का जो इम्पैक्ट डल रहा है ना, एक नेगेटिव इम्पैक्ट, चाइना बिटकॉइन पे ही क्यों इतना वो कर रहा है, मतलब बिटकॉइन सबसे Cryptocurrency किंग है और उसकी अगर माइनिंग पे इफेक्ट पड़ेगा तो बिटकॉइन की जो कीमत है वो डाउन होगी, और जब बिटकॉइन डाउन होगा तो ऑब्वियस सी बात है बाकी Cryptocurrency बिल्कुल नहीं सुधर सकती, ठीक है। तो ये कुछ मार्केट का हाल है आज का, और मार्केट अभी फिर डाउन होता दिख रहा है, और आने वाले टाइम में कैसा रहेगा एक बार चलते हैं Twitter पे और डेविड गोक्स्टीन की बात करेंगे, और उस न्यूज़ को भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा जो चाइना कर रहा है।
तो अब हम आ गए हैं Twitter पे और एक बार मैं आपको डेविड गॉक्स्टीन की प्रोफाइल सर्च करके दिखा देता हूँ कौन है वो, आपको पता चल जाएगा। और उन्होंने इतनी बड़ी बात कह दी कि जो बिटकॉइन का प्राइस है वो इतना eighty dollar, eighty thousand dollar को टच कर सकता है। तो ये इनकी प्रोफाइल है, फाउंडर ऑफ गॉक्स्टीन मीडिया और सीईओ हैं बैक कॉइन ऑफिशियल। आप इनको नहीं जानते तो आप जान गए होगे। तो आप देख सकते हो इनकी प्रोफाइल। और यहाँ पे इन्होंने आज एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट दिया अपने Twitter अकाउंट से। तो ठीक है, कुछ यहाँ पे आप इनके अकाउंट को ट्वीट्स भी आप फॉलो कर सकते हो, इनको भी देख लिया करो एलन मस्क के साथ साथ। और देखो, let us pray, let us all pray that bitcoin start ripping towards the moon. तो बिटकॉइन के लिए प्रे करते हुए भी दिख रहे हैं यहाँ पे। और जो मेन चीज़ है वो ये है, इन्होंने एक चाइना को लेके न्यूज़ भी शेयर की हुई है यहाँ पे। देखो, चाइना का जो Anhui province province to ban bitcoin mining. तो चाइना की एक बार मैं आपको न्यूज़ दिखा देता हूँ। तो चाइना की ये जो न्यूज़ है ना, जो चाइना बिटकॉइन माइनिंग को लेके ये सब कर रहा है ना, East China Anhui will close all local cryptocurrency mining project amid tightening power supply, local media reported on by now nearly 90% of China's Bitcoin mining capacity has been shut down. तो 90% तक, नियरली 90% तक चाइना की बिटकॉइन माइनिंग कैपेसिटी है वो बिल्कुल बंद कर दी है चाइना ने। अब ये सबसे बड़ी न्यूज़ है आपके टाइम की, ठीक है। बिटकॉइन की माइनिंग पे सीधा सीधा असर कर रहा है और बिट बिटकॉइन की माइनिंग पे सीधा सीधा असर कर रहा है चाइना। और जब बिटकॉइन की माइनिंग पे असर होगा ना तो Cryptocurrency Market पे असर होगा। ये एक हथियार है चाइना का, मुझे लगता है कि सीधा Cryptocurrency Market पे अगर वार करना है तो बिटकॉइन की माइनिंग को पे वार करो, ठीक है। और बिल्कुल सही अगर मैं फैक्टर की बात करूं तो ये एक सबसे बड़ा फैक्टर है जो चाइना का है। और यहाँ पे गॉक्स्टीन ने भी इस न्यूज़ को शेयर किया है। तो जब तक ये सब चीज़ें नहीं सुधरती ना यार, ये एक नेगेटिव इम्पैक्ट डाल रही है। बिटकॉइन की माइनिंग को बंद करना या उसको इफेक्ट करना, उसकी वजह से यार मार्केट डाउन होगा, आने वाले टाइम में Crash और भी हो सकता है। तो ये जब तक ये सिचुएशन नहीं सुधरती या बिटकॉइन को लेके और पॉजिटिव न्यूज़ नहीं आती और माइनिंग जो है वो और जगह शुरू नहीं होती, क्योंकि जितनी ज़्यादा माइनिंग शुरू होगी उस उससे ज़्यादा असर पड़ेगा। तो कुछ टाइम यहाँ पे मार्केट को संभलने में लगेगा। तो ये एक सबसे बड़ा फैक्टर है चाइना की न्यूज़ जो आपने इसके बारे में वीडियो मैंने एक बार पहले ही बनाया था कि चाइना जो बिटकॉइन की माइनिंग को है ख़त्म करने में लगा है। और ये सबसे बड़ा Reason है कि मई के महीने में जो मार्केट इतनी बार Crash हुआ, ठीक है।
और यहाँ पे अब जुलाई आ गया और जुलाई में भी फिर वही सब कुछ दिख रहा है, सिचुएशन सुधरती हुई नहीं दिख रही। तो यहाँ पे मुझे लगता है कुछ टाइम लग जाएगा, दो तीन महीने या दिवाली तक या फिर नए साल तक सिचुएशन। और यहाँ पे करेक्शंस आर सुपर नेसेसरी और bitcoins next leg will probably be to the eighty K range. अब इस ट्वीट के मीनिंग ये है कि यहाँ पे इन्होंने कहा है साफ साफ कि बिटकॉइन का अगला पैर भैया होने वाला है अस्सी हज़ार डॉलर्स के बीच में, अस्सी हज़ार डॉलर्स की रेंज में। अभी जो बिटकॉइन बत्तीस हज़ार डॉलर की रेंज में है, तो जब अस्सी हज़ार की डॉलर की रेंज में पहुंचेगा। यही बात टिम ड्रैपर ने भी कही है कि टिम ड्रैपर ने तो एक लाख डॉलर से ऊपर कहा है बिटकॉइन का प्राइस आने वाले टाइम में। लेकिन जब तक चाइना इस तरह का बिटकॉइन पे इफ़ेक्ट, बिटकॉइन की माइनिंग को लेके इफ़ेक्ट डलता रहेगा, नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है cryptocurrency Market पे, तब तक मुझे लगता है सिचुएशन थोड़ी सी यहाँ पे सुधरती हुई नहीं दिख सकती। तो यहाँ पे देखते हैं बिटकॉइन की माइनिंग को लेके भी अगर कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आने लग गई आने वाले टाइम में, क्योंकि बिटकॉइन को लेके अब जो वीज़ा आप देखते हो ना, वीज़ा एक कंपनी है जो डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड बनाती है, उसने भी एक अनाउंसमेंट किया है कि अब वो एक ऐसा कार्ड बना रहे हैं जिससे आप बिटकॉइन की पेमेंट कर सकते हो। बिटकॉइन एज अ बिटकॉइन को, cryptocurrency को पेमेंट के लिए यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये सब जो छोटी छोटी चीज़ें हैं ये सब एक अच्छा इम्पैक्ट डालती हैं cryptocurrency को लेके। ये जो छोटे छोटे कहते हैं ना, बूंद बूंद से सागर भरता है, तो आप इनका अकाउंट भी फॉलो कर सकते हो डेविड गॉक्स्टीन का, और इनके ट्वीट्स भी पढ़ सकते हो। तो इन्होंने आज सबसे बड़ी बात कह दी कि इनका नेक्स्ट पैर बिटकॉइन का एटी डॉलर में हो सकता है, एटी थाउजेंड डॉलर में हो सकता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक बार आपको दिखा देता हूँ ये ट्वीट, शायद आपको ना दिखे, और एक बार मैं आपको, तो ये ट्वीट है, इस ट्वीट में इन्होंने साफ-साफ कहा है कि bitcoin next leg will probably be to the eighty K range. Eighty K वही है, एटी थाउजेंड डॉलर्स। तो देखते हैं अब आने वाले टाइम में जब तक ये थोड़ा कोई पॉजिटिव न्यूज़ नहीं आती बिटकॉइन को लेके, तो तब तक मुझे लगता है कि मार्केट का हाल ऐसे ही रहने वाला है। लेकिन आपने जिस भी cryptocurrency में होल्ड कर रखा है, आपको होल्ड करने की ज़रूरत है। आप अगर लॉस में चल रहे हो तो आपको सेल नहीं करना है, आप पेशेंस रखो। अगर आप लॉस में सेल करोगे तो आप लॉस में ही रहोगे। थोड़ा सा अगर मार्केट का बुरा टाइम आया है तो आपको अपने आप को पेशेंस रखना है, ठीक है। और जब भी किसी cryptocurrency में इन्वेस्ट करें तो सोच समझ के करें, रिसर्च करके करें। तो अब आगे जो भी अपडेट होगा cryptocurrency Market को लेके, सब अपडेट आपको चैनल पे मिलते रहेंगे।
चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर लेना। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक शेयर कर देना। आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।